दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि amazon pay balance का पैसा आप अपने बैंक अकाउंट में कैसे ट्रांसफ़र करेंगे। अगर दोस्तों आपके पास amazon pay balance में पैसा है, उस पैसे को दोस्तों आप अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देख लेंगे। इस वीडियो के माध्यम से आसानी से amazon pay balance का पैसा निकाल सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से लाइव प्रूफ दिखाएंगे और कैसे आपको amazon pay balance का पैसा निकालना है, सब कुछ इस वीडियो के माध्यम से आपको पता हो जाएगा। दोस्तों सबसे पहले आपको amazon pay balance का पैसा निकालने के लिए सबसे पहले दोस्तों आप अपने मोबाइल फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन कर लेंगे और यहाँ पर जो भी आपका अमेजन एप्लीकेशन होगा सबसे पहले दोस्तों आप डिलीट करके नया वाला डाउनलोड कर लेंगे या फिर दोस्तों आप अपडेट कर लेंगे। अपडेट करने के बाद दोस्तों इस एप्लीकेशन को आपको ओपन करना है। चलिए यहाँ पर हम अपडेट कर लेते हैं। अपडेट कर लेने के बाद दोस्तों आपको ओपन में क्लिक कर देना है और इस एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर आना है अमेजन पे में। दोस्तों यहाँ पर आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना है क्योंकि दोस्तों यहाँ पर खुलने में थोड़ा लेट होता है। खुलने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं Amazon Pay scan money, scan any QR और यहाँ पर बिल पेमेंट देख रहे होंगे। तो दोस्तों अमेजन पे में क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे आप अमेजन पे में। जितना आपके पास amazon pay balance में पैसा होगा यहाँ पर शो करेगा। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर पैसा भेजकर दिखाते हैं। दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे होंगे जो भी मेरा amazon pay balance में पैसा है यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से शो कर रहा होगा। जो भी आपका पैसा होगा यहाँ पर दिखेगा। और दोस्तों amazon pay balance का पैसा निकालने से पहले आपको इस पर केवाईसी करना होता है। तो दोस्तों आपको कैसे केवाईसी करना है वीडियो के लास्ट में बताएंगे। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर लाइव प्रूफ दिखा देते हैं पैसा ट्रांसफर करके। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे scan any QR, send money, approve payment, get payment और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे सेंड मनी। पैसा भेजने के लिए दोस्तों सेंड मनी के ऊपर क्लिक करना होता है। दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे होंगे काफ़ी ऑप्शन देखने को मिलता है। मोबाइल नंबर से भेज सकते हैं पैसा, कहीं क्यूआर कोड स्कैन करके पैसा भेज सकते हैं और कहीं आप यूपीआई आईडी के द्वारा भेज सकते हैं या फिर दोस्तों आप अपना बैंक अकाउंट से पैसा भेज सकते हैं। तो दोस्तों चलिए बैंक अकाउंट से पैसा भेज के दिखाते हैं। यहाँ पर आपको डालना है अपना आईएफएससी कोड, यहाँ पर अकाउंट नंबर, यहाँ पर confirm account number, account holder name डालना है। उसके बाद यहाँ पर पे में क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पर हम डाल लेते हैं दोस्तों। तो चलिए यहाँ पर हम अपना डालते हैं सबसे पहले आईएफएससी कोड आपको यहाँ पर डाल लेना है और यहाँ पर पे नाउ को पर क्लिक करना है। यहाँ पर जितना आपको पैसा निकालना होगा amazon pay balance का पैसा, यहाँ पर आपको अमाउंट डालना है।
दोस्तों यहाँ पर एक भी रुपया तो चार्ज नहीं लिए जाते हैं, जितना चाहे उतना आप पैसा निकाल सकते हैं। यहाँ पर चलिए अमाउंट डालते हैं, जो भी यहाँ पर कुछ लिखना चाहते हैं आप लिख सकते हैं। यहाँ पर कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे pay with Amazon pay balance available balance दो रुपया। मेरे पास दो रुपया है इसलिए दो रुपया यहाँ पर डाले हैं, आपके पास जितना होगा यहाँ पर डाल सकते हैं। यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर आपको पे के ऊपर क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पर जैसे आप पे में क्लिक करेंगे यहाँ पर प्रोसेसिंग लेगा और यहाँ पर आपको पाँच से दस सेकंड के अंदर सक्सेसफुली दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे paid from amazon pay balance, यहाँ पर डेट देख सकते हैं, रेफरेंस नंबर देख सकते हैं और यहाँ पर सक्सेसफुली भी यहाँ पर देख सकते हैं कि पैसा मेरा ट्रांसफ़र हो चुका है। तो दोस्तों आप इस तरह से बड़ी आसानी से amazon pay balance का पैसा निकाल सकते हैं और आपको कुछ भी दिक्कत हो रहा है, परेशानी हो रहा है तो मेरे कमेंट के जरिए आप बता सकते हैं। और दोस्तों आगे आपको बताते हैं कि कैसे आपको amazon pay balance में केवाईसी करना है। सबसे पहले यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे होंगे और यहाँ पर चलिए दिखाते हैं amazon pay balance में मेरे पास जो दो रुपया था यहाँ पर सक्सेसफुली पैसा ट्रांसफर हो चुका है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर लाइव प्रूफ दिखाएंगे कि मेरे पास जीरो रुपया बचा हुआ है और यहाँ पर आपको ट्रांजेक्शन भी दिखा सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे होंगे साफ साफ मेरा amazon pay balance से पैसा कटा हुआ है। और दोस्तों आपको कैसे केवाईसी करना है यहाँ पर आपको बताते हैं। केवाईसी करने के लिए दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे आना होगा और नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको केवाईसी करने का ऑप्शन मिल जाता है। मैनेज के यहाँ पर नीचे देखेंगे केवाईसी और यहाँ पर अकाउंट से पहले आपको अकाउंट पर जाना होगा। जो भी यहाँ पर आपको डिटेल्स होगा यहाँ पर आपको भरना होता है। यहाँ पर प्रोफाइल में देखेंगे आपका पर्सनल डिटेल्स, यहाँ पर केवाईसी के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहीं से आपका केवाईसी कंप्लीट करना होता है। दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि मेरा जो केवाईसी है सक्सेसफुली दोस्तों यहाँ पर वेरीफाइड है, इसलिए दोस्तों जो भी मेरा amazon pay balance का पैसा है यहाँ पर इजीली ट्रांसफर हो पा रहा है। अगर आपको केवाईसी नहीं है तो दोस्तों आप चेक कीजिए और अपना केवाईसी सबसे पहले कंप्लीट कीजिए, तभी आपका amazon pay balance के पैसा निकलेगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें। दोस्तों अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेंगे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।